हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं उम्र कैसे निकाला जाता है, कैसे एज को फाइंड किया जाता है। जैसे देखें ध्यान से, यहाँ पे एक डेट दी गई दी गई है, ठीक है। तो यह है दस तीन दो हज़ार बाईस, दस तीन दो हज़ार बाईस की तारीख है, जिसमें दिन दस है, महीना तीसरा है, जनवरी फरवरी मार्च है और वर्ष है दो हज़ार बाईस, ठीक है। और किसी व्यक्ति का जो जन्म तिथि है वह है छः दो दो हज़ार एक, ठीक है, छः दो दो हज़ार एक है। तो कैसे जो है हम उसकी, ठीक है, एग्जैक्ट जो है उस तारीख को कितने उम्र का हुआ यह कैसे हम बताएंगे, इसको find karna आज हम आपको सिखाएंगे। तो देखिए ध्यान से, अब जो है यहाँ पे दिन जो है दस है और यहाँ नीचे छः है, तो इसको माइनस करेंगे तो यह आसानी से माइनस हो जाएगा। दस से छः माइनस करेंगे तो चार हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे देखें तीन है माह और नीचे दो है, तो यह भी आसानी से माइनस हो जाएगा, तो यह हो जाएगा एक। इधर जो है माइनस करें तो यहाँ पे आप देखें दो में से एक जा तो यह हो जाएगा एक, और दो में से जीरो जा तो दो हो जाएगा आपका, ठीक है। जीरो से जीरो और दो से जीरो तो जीरो हो जाएगा। तो इस तरह से इस व्यक्ति की आयु जो है इक्कीस वर्ष एक माह और चार दिन हुई। इक्कीस वर्ष एक माह और चार दिन हुई। यह तो एक सिंपल हो गया, सिंपल हो गया, इसमें हासिल की ज़रूरत नहीं थी, आसानी से आपने कर लिया। अब एक दूसरा देखते हैं, जैसे यहाँ पे इसमें आप देख रहे हैं कि जो दिन है वह दस है, ठीक है, तारीख जो है दस तीन दो हज़ार बाईस की तारीख है और जन्म तिथि जो है वह है आपका पंद्रह सात दो हज़ार पाँच, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखें, दस से पंद्रह घटाना है, अब यह आसानी से नहीं घटेगा, यहाँ पे हासिल की ज़रूरत होगी। अब यहाँ पे मार्च है, ठीक है, तीसरा महीना है अर्थात यह मार्च है, तो मार्च का महीना देखते हैं, तो मार्च के महीने में कितने दिन का होता है, ठीक है, तो मार्च का महीना जो है इकतीस दिन का होता है, तो यह इसको इकतीस दिन उधार देगा। यह कितना उधार देगा, इकतीस दिन उधार देगा इसको, ठीक है। तो जब इकतीस दिन उधार देगा तो इकतीस और दस दोनों ऐड हो जाएंगे तो इकतालीस हो जाएगा। इकतीस दस कितना हो गया, इकतालीस हो गया। इकतालीस से पंद्रह माइनस करेंगे, इकतालीस से पंद्रह माइनस करेंगे तो यह हो जाएगा आपका छब्बीस, ठीक है। अब यहाँ पर बच गया दो, दो बच गया तो दो से सात माइनस नहीं होगा, तो यहाँ पर इससे उधार लेगा यह, तो यह माह है तो इससे क्या उधार मिलेगा, वर्ष उधार मिलेगा, एक वर्ष उधार मिलेगा। तो जब यह एक वर्ष उधार दे देगा तो यह हो जाएगा दो हज़ार इक्कीस, और ये एक वर्ष उधार देने का मतलब है यह बारह महीना उधार देगा, कितना उधार देगा? बारह महीना। और यह एक महीना इसको दे चुका है, यहाँ पे दो महीना बचा हुआ है, तो बारह और दो बचा हुआ, तो यह टोटल कितने हो गए? चौदह महीने। तो चौदह महीने में से सात महीने माइनस करेंगे तो हो जाएगा सात महीने। ठीक है, अब यहाँ बच गया 2021, तो 2021 से माइनस करना है पाँच। 2021 से कितना माइनस करना है? पाँच करना है, 2005 माइनस करना है, तो यह हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा? सोलह। यह हो जाएगा आपका सोलह। 2021 से 2005 माइनस करेंगे तो कितना आएगा? सोलह। तो इस तरह से व्यक्ति की आयु जो है वह है सोलह वर्ष सात माह और छब्बीस दिन। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात आपकी यह है कि जब हम माह को उधार लेते हैं तो यह ध्यान देते हैं कि वह माह जो है किस मंथ का है। जैसे यहाँ पर तीन था तो तीन जो है यह मार्च का है, तो यहाँ पे उधार जो देगा वह मार्च अर्थात इकतीस दिन देगा। अगर यह ठीक है, इस तरह से अगर यह फरवरी होता तो उधार कितना देता? तीस दिन का देता। ठीक है, जैसे एक उदाहरण हम लोग समझते हैं, जैसे आज की तारीख लेते हैं तो आज की तारीख है आपका पाँच, ठीक है, नवंबर, तो पाँच ग्यारह दो हज़ार बाईस, पाँच ग्यारह दो हज़ार बाईस है। ठीक है, और किसी बालक की आयु जो है वह है तेरह आठ उन्नीस सौ छियासी, तेरह आठ उन्नीस सौ छियासी। तो आज के डेट में इस बालक की आयु कितनी हुई यह हम कैसे पता करेंगे? तो सबसे पहले यह आप देखेंगे, घटाएंगे तो पाँच में से तेरह नहीं घटेगा, तो यहाँ आपका ग्यारह है। ठीक है, तो ग्यारहवां महीना जो है वह पहले कितने दिन का होता है? तो ग्यारहवां महीना आपका नवंबर है और नवंबर होता है तीस दिन का, नवंबर होता है तीस दिन का। तो यह जो है एक मंथ इसको उधार देगा, अर्थात यह कितने दिन उधार देगा? तीस दिन उधार देगा। ठीक है, तो तीस दिन और पाँच दिन पैंतीस दिन हो जाएगा। ठीक है, तो पैंतीस दिन से तेरह दिन माइनस करेंगे तो यह आपका हो जाएगा बाईस दिन। पैंतीस दिन से तेरह दिन माइनस करेंगे तो आपका हो जाएगा बाईस दिन हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ बच गया दस। ठीक है, दस से आठ माइनस करेंगे तो हो जाएगा आपका दो। अब यहाँ जो है दो हज़ार बाईस से उन्नीस सौ छियासी माइनस करेंगे तो हो जाएगा आपका छत्तीस। तो इस तरह से व्यक्ति की आयु जो है छत्तीस वर्ष दो माह और बाईस दिन हुई। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरह से हम लोग एज को फाइंड करते हैं। ठीक है, वीडियो अगर आपको लाइक लगा हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें ठीक है, मैं डॉक्टर Manish Sir अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम क्लास ट्वेल्थ को फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पढ़ाते हैं, क्लास इलेवेंथ वालों को भी आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके, जिसमें एलेवन ट्वेल्थ का फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पूरा कंप्लीट पढ़ा दिया गया है एनसीईआरटी बुक को। आप वहां से अपना स्टडी जारी रख सकते हैं। Thank you.